Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो हमारी वीडियो होने वाली बहुत ही इंटरेस्टिंग शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, आज की जो हमारी वीडियो के अंदर जो होगी कौन कौन सी पोस्ट होने वाली है, सबसे पहले उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करते हैं। तो पोस्ट रहेंगी आपकी यहाँ पर staffnurse की पोस्ट रहने वाली है, दूसरी आपकी यहाँ पर एएनएम की पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगी, साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो जितने भी पोस्ट हैं सभी पोस्टों के बारे में डिटेल में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। स्पेशली staffnurse की पोस्ट और एएनएम की पोस्ट के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि आपको किस प्रकार से इसे अप्लाई करना है और कैसे आपको अप्लाई करना है। तो सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो सत्रह नवंबर को जारी किया गया था, ठीक है। एक इंस्टीट्यूट की तरफ से यहाँ पर नोटिफिकेशन रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं यहाँ पर डिस्कस करूँ तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका वॉल के अंदर इंटरव्यू यानी कि एक छोटा सा इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद में आपको यहाँ पर जो डायरेक्टली सिलेक्शन वो होने वाला है। डायरेक्टली चलते हैं पोस्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे फर्स्ट पोस्ट है मेडिकल ऑफिसर की, यहाँ पर जो पोस्ट है रहने वाली है। पोस्ट छः पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो पचास हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको यहाँ पर जो सैलरी है वो देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में सेकंड पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर की, दो पोस्ट है, एक लाख बाईस हज़ार रुपये यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। बात करते हैं staffnurse की पोस्ट के बारे में यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए staffnurse की पोस्ट है, पोस्ट आपकी चार रहने वाली है, अड़तीस हज़ार सात सौ रुपये आपका पेमेंट रहेगा। एएनएम की पोस्ट के बारे में अगर डिस्कस करें तो एएनएम की पोस्ट आपकी चार रहने वाली है, सैलरी आपकी उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये रहने वाली है, ठीक है। इसी के साथ साथ देख लीजिए आपको यहाँ पर डाटा एंट्री ऑपरेटर की भी वैकेंसी दी गई है, मेडिकल सोशल वर्कर की भी, इलेक्ट्रीशियन और ड्राइवर की भी आपको जो पोस्ट है वो अवेलेबल कराई गई है। डायरेक्टली चलते हैं मेडिकल ऑफिसर के लिए आपको एमबीबीएस डिग्री चाहिए। उसके बाद में बात करते हैं staffnurse की पोस्ट के बारे में कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या रहने वाली है। तो जो staffnurse की पोस्ट है उसके लिए आपको बीएससी नर्सिंग आपके पास है या फिर पोस्ट बीएससी नर्सिंग है तो वो कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि बीएससी और पोस्ट बीएससी वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो जीएनएम वाले कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जीएनएम वालों के पास आपको यहाँ पर थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है वो मांगा गया है, ठीक है। यानी कि जीएनएम कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, थ्री ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। बीएससी और पोस्ट बीएससी वाले विदाउट एक्सपीरियंस इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। बात करें एएनएम की वैकेंसी के बारे में तो एएनएम की वैकेंसी के लिए आपके पास एएनएम कोर्स अवेलेबल होना चाहिए या फिर एमपीएचडब्ल्यू जो ट्रेनिंग कोर्स है वो आपके पास होना चाहिए, वही कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ डाटा, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। मैं जो मेडिकल सोशल वर्कर है उसके लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए सोशल वर्क के अंदर। तो मोस्टली जो staffnurse और एएनएम थी उसके बारे में मैंने आपको डिटेल में चर्चा कर ली है। बात करते हैं यहाँ पर एज लिमिट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो एज लिमिट इसकी रहने वाली है फोर्टी टू ईयर, यानी कि फोर्टी टू ईयर से जो ज़्यादा वाले कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। फोर्टी टू ईयर तक के जो कैंडिडेट, तो ठीक है, इस प्रकार से आपको क्या करना है, अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको अप्लाई करना है। इस ये ऑफलाइन आपकी यहाँ पर जो प्रोसेस है वो रहने वाली है। डायरेक्टली आपकी क्या रहेगी, यहाँ पर इंटरव्यू बेस आपकी वैकेंसी रहेगी। तो थैंक यू सो मच. अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा, जिससे ऐसे अपडेट वीडियो हमारे पास टाइम से लाते रहेंगे। जय हिंद।